और ये फाउंटेन जो है ना वो कलर चेंज करता है, तो मैंने सोचा जाते जाते इसकी ना खूबसूरती मैं दिखा दूँ। बहुत ही प्यारा लगता रहता है। Pink, red, blue and green इसके कलर है, तो काफ़ी सुंदर लगता है। अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं।
खाली है अंकल? हाँ सर। यहाँ से BHU जाना है, बिरला मंदिर और संकट मोचन मंदिर, और वापस यहाँ से फिर आना है। कितना पैसा लेंगे?
आना जाना वो 500 रुपये।
कितना पैसा लेंगे? ज़्यादा
पहले लंका चलिए, फिर उसके बाद संकट मोचन चलिए।
लंका घाट, दादा लंका घाट ना,
लंका नहीं बेटू,
घाट।
बनारस की खूबसूरती तो रात में ही है। रात में निकलो, ठंडी ठंडी हवा, तो बनारस घूमने का मज़ा ना रात में ही है। ठंडी ठंडी हवा चलती रहेगी, धूप नहीं रहेगी, क्योंकि दिन में अभी इतनी धूप रहती है ना कि निकलने का मन नहीं करता रहता है। और आज हम लोग निकले हैं BHU देखने के लिए। शाम का टाइम है, अभी 7 बज रहा है और BHU के लिए निकल लिए हैं हम लोग। और देखते हैं कितना टाइम लगता है। यहाँ से 9 किलोमीटर है BHU, तो देखते हैं कितना टाइम लगेगा अंकल को। चलिए अंकल, और हम आपको दिखाएंगे बनारस। तो ये है बनारस और बनारस की खूबसूरती। मज़ा आया ना लेकिन बनारस में हम लोग 4 दिन थे, चारों दिन बहुत मज़ा आया है ना।
हाँ बहुत। हाँ
तो आज है हमारा डे 4 और हमने आज बहुत सारा रेस्ट किया और शाम में निकले अभी घूमने के लिए।
और गाइस आज लास्ट दिन है, कल नहीं निकले, आज रात को 10 बजे।
हाँ, आज ही को रात को घूमने का मन था क्योंकि ही को बहुत धूप लग जाती थी, है ना, ही परेशान हो जाती थी धूप में।
हाँ
चलो,
ऐसे धूप की भी बात नहीं है, धूप एक तो सुबह में धूप लगता था
हाँ, आज सो नहीं पाती थी, है ना ही। <laughs> ही को जल्दी उठना पड़ता था, ट्रैफिक बहुत है।
और रात में ये क्या धूप कम नहीं होता।
और ये है बनारस का जामा मस्जिद।
अंदर बाहर अंदर बाहर
जामा मस्जिद हर जगह ही होता है, नहीं नाम होता है जामा मस्जिद।
नाम होता है, मुझे पता नहीं बिहार में।
हाँ, क्योंकि दिल्ली में भी जामा मस्जिद है ना। मुझे ऐसा लगता है कि जामा मस्जिद हर जगह ही होता है। पूछना पड़ेगा कि इसके पीछे क्या है, लेकिन मैं हर जगह जामा मस्जिद देखती हूँ। अभी तो बनारस का दिखाया मैंने, दिल्ली का भी बहुत बड़ा जामा मस्जिद है और बहुत ही फेमस भी है।
तो हम लोग पहुंच गए हैं BHU के कैंपस और ये है BHU campus.
सीधा हो जाओ, आ गए हम।
तो हम लोग अभी बैक गेट से आए क्योंकि फ्रंट गेट पे बहुत जाम था, इसके लिए आप देख सकते हो। ये है बिरला हॉस्टल, है ना।
हाँ,
चलो देवनाथ जी को दिखाएंगे, है ना। मेरे एक फ्रेंड इसी से पास आउट है तो उनको दिखाएंगे।
बिरला।
हाँ, ये पूरा बिरला हॉस्टल है। आगे देखते हैं, पता नहीं कौन सा हॉस्टल आएगा। दोनों तरफ ही हॉस्टल ही है क्या? और इसके अंदर मंदिर है ना, बिरला मंदिर, उसी के नाम पे ये हॉस्टल है
हाँ हाँ कौन?
या कैंपस बोलते हैं वहाँ।
हाँ डेली
ये कौन सा हॉस्टल है?
रामकृष्ण छात्रावास।
रामकृष्ण छात्रावास। और हॉस्टल के अंदर जो है ये दुकान सब भी है ना, खाने पीने का।
हाँ, वो लोग को परमिशन लेके बनाए हुए हैं।
और इसी के अंदर बॉयज गर्ल्स दोनों हॉस्टल है।
यस,
वाह,
दादा दादा
ये भी अच्छा है ना,
सारा अच्छा ही है यहाँ।
सच में कितना बड़ा कैंपस है यार।
अभी आएगा BHU IT।
और BHU IT भी इसी में है।
हाँ
पहुंच गए हैं बिरला मंदिर। तो ये है बिरला मंदिर। ही इधर देखो ना, चलो ना, आएंगे तब फोटो खिंचाएंगे।
हाँ,
चलो चलो जल्दी से दर्शन करते हैं, मंदिर बंद हो जाएगी नहीं तो, है ना।
9 बजे।
9 बजे बंद होती है। चलो चलो चलो, आरती होने वाली है। ये ऊपर क्या है? ऊपर भी कुछ है क्या? अच्छे से ले लो। ये गणेश अंबिका। चलो दर्शन हो गया ना, अब चलो ही निकलो, चलो। हर महादेव।
हियू को विश मांगना है।
अब जो मन में आया, क्या चाहिए आपको भगवान से, क्या चाहिए जल्दी बोलो।
हियू मांगो जल्दी,
आपको चाहिए ना, बोलो। हाँ लो, बुद्धि दीजिए, विद्या दीजिए।
इतना जोर से तो सब सुन ली। चलो, और ये है बिरला मंदिर का कैंपस ना, यहाँ लोग बैठते हैं, अपना घूमते फिरते हैं। छोटा छोटा मंदिर है सभी में। ऊपर भी है मंदिर ना। ओ अच्छा, तो अब हम लोग बिरला मंदिर से निकल रहे हैं। हो गई, पूरा घूम लिया हमने, मंदिर के दर्शन, भगवान के दर्शन भी कर लिए। गेट भी कितना सुंदर है ना। ठीक है,
मैं नहीं उठाऊंगा।
तो यही है कैंपस BHU का, और काफ़ी बड़ा कैंपस है।
मक्खन के
लस्सी भैया,
ठीक है,
मक्खन
लस्सी पीना है, अच्छे जगह पे लस्सी रोकिएगा, ठीक है, मक्खन वाला वो भी।
मक्खन वाला वो
मक्खन वाला हाथ अंदर कर लो।
हाँ
ये हॉस्पिटल है BHU का, इसके अंदर में हॉस्पिटल भी।
ओके ओके हाँ।
हाँ,
और इस यहाँ के इस गेट को बोलते हैं लंका गेट, है ना? क्यों ये स्ट्रक्चर ऐसा है इसीलिए क्या तो।
मेन गेट नहीं है, जगह का नाम मैं ये तो
और हम लोग जो है मेन गेट पे पहुंच चुके हैं, काशी विश्वनाथ, काशी हिंदू विश्वविद्यालय। और ये है 3 लस्सी
एक और दीजिए।
दे दीजिए, thank you. Baby पकड़ो ना मेरा, मैं थोड़ा कैमरा बंद करूंगी। 60 का है क्या? 60 रुपये।
यू कैसा लगा लस्सी तुम तो? हाँ अच्छा लगा। हम पहुंच चुके हैं अपने निवास स्थान पे जहाँ पे हम लोग अभी रह रहे हैं। और ये जगह काफ़ी खूबसूरत है, बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे रहना। ये मेरे वीडियो में आपने बार बार सुना होगा। तो घूम फिर के खा पी के सारा मंदिर वंदिर दर्शन कर कर के पहुँच चुके हैं। अब रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। ओ गुम हो गया क्या? कहाँ पे रखी थी, कुछ याद करो। नहीं याद आ रहा है? चलो देखो तो, कुछ याद करो तो। मेरे ख्याल से तो उधर रखी थी, यहाँ पे कुछ रखी थी ना?
किधर?
नहीं वहाँ पे रखी थी क्या? वहाँ पे कि अंदर जो बना रही थी वीडियो तब,
अंदर
जब तुम मेरा वीडियो बना रही थी तब की बात तुम कर रही हो तो फिर।
जब लीफ रखी थी उसके ही बगल में तो था फ्लाई। चलो I think अंदर होगा।
O चलो I think देख लो।
अभी तो डर लग रहा है कि गया कोई ले लिया है मेरा।
अच्छा चलो चलो ढूंढो।
हाँ उधर ही तब I think
तो रात के टाइम में भी देख सकते हो आप ना कितना खूबसूरत लग रहा है ये बंगलो, डाक बंगलो। और ये बर्ड्स को देखो, स्वान को, क्या मस्त है ना, पानी के चारों बगल बैठा हुआ है सारे के सारे। और अभी हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे वॉक वॉक करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे, थोड़ा यहाँ का खाना वाना खाएंगे, <laughs> यूँ थोड़ी देर खेलेगी और उसके बाद जो है हम लोग चले जाएंगे घर रेस्ट करने के लिए। तो बहुत मज़ा आ रहा है बनारस में, सच में क्या बताऊँ। यहाँ का खाना बहुत ही टेस्टी है, यहाँ का चाट बहुत ही टेस्टी है। अगर आप लोग आते हो ना तो यहाँ पे पापड़ी चाट ज़रूर ज़रूर ट्राई करना। यहाँ का पापड़ी चाट बहुत टेस्टी होता है। समोसा चाट सब भी टेस्टी है, लेकिन मुझे सबसे अच्छा पापड़ी चाट लगा है। और इसके अलावा बहुत भीड़ रहती है दुकान पे, तो मैं कुछ ज़्यादा शूट नहीं कर पा रही थी, तो इसीलिए मैंने किया नहीं। बाकी लस्सी तो यहाँ का फेमस है ही, हर गली हर दुकान, दो दुकान के बाद आपको लस्सी की दुकान यहाँ पे मिल जाएगी, जो कि बहुत टेस्टी होती है। हियो तुमको मिला? मिला नहीं तो चलो फिर दूसरा खरीदेंगे।
ना
चलो हियू का कुछ गुम हो गया है यहाँ पे, जो कि हियू को air fly गेम।
air fly game मैंने जो आपको धोखे में चला के ऐसे दिखाया था वही।
ओके चलो चलो ठीक है, तो एक बार और ढूंढ लेते हैं, ठीक है चलो
जब अगर नहीं मिला तो घर।
कोई बात नहीं, फिर मैं दूसरा खरीदूंगी। ओके, उसके लिए सैड नहीं होना है।
हाँ मम्मा का भी बहुत बार फोन गुम हुआ है, है ना?
हाँ हाँ।
कुछ भी गुम होता है।